हाडी वाल्कम टू वन और प्रेजेंट यह नमस्कार दोस्तों मैं हूं विवेक और आप देखे अपना मन पसंदीद चैनल टेग देखो दोस्तों अंडर 15,000 एक स्मार्टफोन में बहुत ही धूम मचा दिया है वो है मूटो जी फोर प्लस और अभी रिसेंटली एक यू ब्रेंडिंग का यू यू उनिकॉन स्मार्टफोन विडिया मार्केट में लॉच हो चुका है तो अगर आपको इन दोनों स्मार्टफोन में क जो लोग नहीं जाते हों ने मैं बता दूँ के मोटो रोला एक लेनव ओंड ब्रेंड है उससे पहले वो गूगल के पास था और यू जो कंपनी है वो माइप्रोमेक्स की एक सबसेटरी कंपनी है तो दोस्तों अगर आप मोटो जी वोर प्लस के डीटल स्पेसिफिकेशन प और यू यू यूनिकॉन की भी लिंग ऊपर प्रोवाइट की गई है डीटल स्पेसिफिकेशन पी तो दोस्तों इन दोनों के कंपनेजन की बात की जाए तो मैंने कुछ डीटेल स्नो डाउन की है ताकि कुछ भी पॉइंट मिस आउट ना हो जाए स्क्रीन और लुक की बात की जाए तो लुक में मोटो जीफोर प्लस एक प्लास्टिक बॉड़ी पर बिल्ड है लाइट वेट है इजी रहेगा हाथ में जबकि अगर यू कमणी की बात की जाए तो यू यू यूनिकॉन में उसने अपना फर्ष्ट मेटल बॉड़ी स्मार् स्क्रीन क्वालिटी की बात की जाए तो दोनों ही 5.5H के फुल HD IPH डिस्प्ले पे आता है लेकिन गोरिला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन सिर्फ और सिर्फ मोटो जीफोर प्रस में तो ऐसा नहीं है कि यू यू यूनिकॉन में कोई प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है एनी जी एड्वांटेज है कि मोटो जीफोर प्लस में गोरिला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन है प्रोसेसर की बात की जाए तो मोटो जीफोर प्लस में कॉंकॉम स्नैप्रेगल 617 का प्रोसेसर आता है जो कि एक उक्ताकोर प्रोसेसर है क्लॉपड़ाइट 1.5 GHz बहुत ही बढ़िया प स्मार्टफोन आपके गेम्स को अराउंड से चला लेते हैं लेकिन एसफाल्ट में यू यूनिकॉन का थोड़ा लेक देखा गया है उसमें थोड़ी प्रोब्लम आती है लेकिन हीटिंग प्रोब्लम की बात की जाए तो यू उनिकॉन बिल्कुल भी हीट नहीं करता जबकि जाता है तो आपको अगर एक ऐसा स्मार्टफोन चीज़ है जो आप सिर्फ गेमी के लिए यूस करना चाहते हो तो आप यू यू यूनिकॉन पर जा सकते हैं लेकिन मेरे हिसाब से वहां पे तो लेक देखा जा रहा है मोटो जीफोर में कोई लेग नहीं देखते को मिल रहा है हीटिंग प्रॉब्ले माइट भी एक वेस अब्डेट किसी भी फिक्स बग जो वेस अब्डेट रिलीस करते हैं उसमें प्रॉब्ली सॉल्व हो जानी चाहिए कैमरे की बात की जाए तो कैमरा भाई मोटो जीफोर प्लस में बाजी मार जाता है कैमरे में मोटो जीफोर प्लस में 16 मेगापिक्स का ड्यूल टॉन ड्यूल अलेडी प्लेश मिलता है वो तो ठीक है वो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन इसके साथ आपको लेजर आटो बात की जाए तो मोटो जीफोर प्लस में आपको 3000 बैटरी में मिलती है जबके यू यूनिकोन वह 4000 हमेज के बैटरी में मिलती है OS की बात की जाए तो आपको Moto G4 Plus में जाना चाहिए, आपको एक लिएस दो साल तक कोई प्रॉब्म महीं रहीगी, OS अपडेट आपको मिलता रहेगा, डिरेक्टिव टम मोटरोला में एक और चीज है जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप ऐसे कस्टमरों जिसको दो सिल्टों यूज़ करना ही करना पड़ता है और उपर से एक Micro HD Card भी चाहिए, तो आपके पास कोई option नहीं है, Moto G4 Plus की एक option है क्यूंकि यू उनिकॉन आपको एक Hybrid SIM Slot के साथ आता ह Well, मेरे इसाब से मेरे सारे points covered कर लिये हैं, आपको अगर camera का smartphone चाहिए तो Moto G4 Plus में चाहिए, आपको battery के लिए कुछ चाहिए तो आप यू इनिकॉन में जाहिए, OS updates तो Moto G4 Plus में आते ही हैं, सबको मालूम ही है, तो मुझे यकीन है आपको अब तक साड़ा confusion दूर हो गया होग जो आपके requirements हैं कि मेरे को camera वाला smartphone चाहिए, तो Moto G4 Plus में जाहिए, या फिर एक must look वाला smartphone चाहिए, तो यू इनिकॉन में जाहिए, फिर भी आपको कोई confusion, कोई doubt या कोई question है, तो comment section खुला है, आप उसमे comments कीजिए, मैं reply करूँगा, तो दोस्तों मुझे यकीन आपको मेरा य से like कीजिए, subscribe कीजिए, आपके जितने भी friends है, जिनको कोई confusion है कि by Moto G4 Plus लेना चाहिए, कि यू unicorn लेना चाहिए, उन सारे friends को ये वीडियो शेर कीजिए, नीजे ये option है, एक click में share हो जाता है, जल्दी मैं लटूँगा एक नही वीडियो के साथ, तब तक के लिए, टाटा, बाल बाल and stay tuned to Tech Niko.